सो फ्रेंड्स स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत एक और वैकेंसी दोस्तों यहाँ पे आ चुकी है। नर्सिंग कैंडिडेट्स के लिए ये रिक्रूटमेंट आप लोगों के लिए यहाँ पे निकाला जा रहा और करीब करीब बयालीस पदों पे ये वैकेंसी आप लोगों के लिए यहाँ पे निकाल दी गई है। दो अलग अलग तरीके के पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। STAFF NURSE के लिए वैकेंसी इसमें यहाँ पे रहेंगी और ANM के लिए भी वैकेंसी दोस्तों इसमें यहाँ पे आ चुकी है। जैसे कि मैंने इसमें आपको यहाँ पे बताया कि करीब करीब जो पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की गई बयालीस पदों पे ये रिक्रूटमेंट जो है आया हुआ है। तो इन पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देखें, ये जो वैकेंसी निकाली गई, आप लोग हेडिंग पढ़ें, राज्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्था दूरदर्शन केंद्र, ठीक है, ये अपडेट जो है राजस्थान गवर्नमेंट के अंतर्गत आप लोगों के लिए यहाँ पे रहेगा। डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन की ओर हम लोग यहाँ पे बढ़ जाते हैं, तो उसको यहाँ पे मैं थोड़ा जूम करता हूँ। तो मिडवाइफरी एजुकेटर, ठीक है, तो इसमें बारह पद हैं और नर्स प्रैक्टिशनर मिडवाइफरी इसमें तीस पद हैं। तो बयालीस पदों पे ये रिक्रूटमेंट आपके लिए रहेगा। इसमें क्वालिफिकेशन देखिए तो मिडवाइफरी एजुकेटर के लिए एमएससी और बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट्स आवेदन करेंगे। पाँच वर्ष का क्लिनिकल एक्सपीरियंस इसमें आपको यहाँ पे चाहिए। मैटरनल केयर और यहाँ पे आपका पैशन होना चाहिए किसके प्रति, मिडवाइफरी के प्रति। क्लिनिकल हैंड्स ऑन या क्लिनिकल या hands on experience on conducting deliveries, ठीक है, डिलीवरीज को कंडक्ट कराने का आपके पास अनुभव होना चाहिए। और आप लोगों को क्लिनिकल प्रैक्टिस और डिलीवरीज को कंडक्ट कराने में, ठीक है, ये आपकी विलिंगनेस, आपके यहाँ पे इच्छा भी होनी चाहिए। तो इन सब चीज़ों में आपके पास पात्रता है तो बिल्कुल आप लोग इस पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे। कुछ यदि और आपके पास यहाँ पे अनुभव है तो अप्लाई करें। वैसे ये डिज़ायरेबल बोला गया है, ये कंपलसरी आपको यहाँ पे नहीं बोला जा रहा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, जो नर्स प्रैक्टिशनर की यहाँ पे जो पोस्ट है, ठीक है, तो इसमें सिर्फ आप लोगों से जीएनएम का डिप्लोमा और बीएससी नर्सिंग की डिग्री, बीएससी नर्सिंग और जीएनएम डिप्लोमा कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। दो वर्ष का अनुभव क्लिनिकल एक्सपीरियंस का मैटरनल केयर के अंतर्गत आप लोगों को इसमें यहाँ पे चाहिए। और मिडवाइफरी के प्रति आप लोगों को जो है पैशन, आप लोगों का रुझान यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे होना चाहिए। पैंतालीस वर्ष उम्र इसमें आप लोगों के लिए यहाँ पे रखी गई। इसमें जो सिलेक्शन है देखिए इंटरव्यू के आधार पे है, चाहे मिडवाइफरी वाली पोस्ट हो चाहे नर्स वाली यहाँ पे पोस्ट हो, तो इंटरव्यू के आधार पे इसमें आपका सिलेक्शन है। आवेदन पत्र जो है आप लोग वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे, इसकी वेबसाइट है, और 12 सितंबर से आप लोग यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं और 30 सितंबर शाम के 5 बजे तक जो है आप लोगों को अपना आवेदन जो है भेज देना है। कहाँ पे भेजना है देखिए ये एड्रेस आपको यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है। आप लोगों को स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन कर देना है। इसके लिए आवेदन शुल्क भी आपको यहाँ पे करना होगा, तो उसके बारे में डिटेल्स आपको दे दी गई। डीडी डिमांड ड्राफ्ट उसमें आपको बनवाना है, किसके नाम पे बनवाना है, किसके फेवर में बनवाना है, तो ये जानकारी भी इसमें आप लोगों को यहाँ पे दी जा रही। ये वाला पॉइंट आप लोग यहाँ पे इसमें रीड कर सकते हैं, ठीक है। आवेदन के साथ जो जो चीज़ें आपको संकलन करनी है तो ये दस्तावेज जो है आप लोगों को सबमिट करने होंगे।
तो लास्ट डेट देख लीजिए, तीस सितंबर आवेदन करने की लास्ट डेट है, शाम के पाँच बजे तक आपका आवेदन पहुंच जाना चाहिए। यदि इस वीडियो के माध्यम से आपको वैकेंसी की जानकारी मिली है तो आपको अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को इस वीडियो को शेयर कर देना है। सभी को इस वीडियो को आप लोग यहाँ पे शेयर कर दें। व्हाट्सएप के जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, जितने भी ग्रुप्स हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल को भी आप लोग यहाँ पे सब्सक्राइब करें, जिससे आगे की वैकेंसी की जानकारी भी आगे आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.